नमस्कार मैं मिति विदी आप सब भी का स्वागत करता हूं पर आज एक ऐसी जगे में आया हूं जहां पर 100% सब कुछ इलेक्ट्रिक संचालित होता है और इस समय जहां पर बैठा हूं यह है Tata Motors Smart City Mobility Solution और इसका डीपो है नजब गड़ में और मेरे साथ इसको संचालित करने बर और मालिकर अफ़य के सब्सक्रिप्जा मॉडल पर है ना से प्सक्रिप्शं मॉडल पर आं गरंड हर बन और मालिकर वही त Mackie बड़ नोटो कमस्क्रिप्शान आप में लैए त Wheatka कि अंत्यक्ता करें और वहां किımız नहीं तर दिली में भूल यारे देख थोरी वहां तक किया था थोड़ा समझाइए और कितना benefit है आपके लिए तो हमें दो दौर देखें पहला ब्लू लाइन देखा जब डीजल थी ब्लू लाइन उसमें बहुत जदा रख रखाऊ maintenance में खर्चा बहुत जदा होता था क्योंकि हर 9000 km पे service होते थी और उसमें filter बहुत सारी कि इसमें service का जो schedule है वो हर 20,000 km पे है तो 50% saving तो आपकी वहीं हो गई जो नौ में खर रहे थे आप बीस पे करोगे और बड़ी minimum चीज़ें कम से कम चीज़ें इसमें चेंज होती है क्योंकि सब computerized है तो logger से connect करके सब कुछ कुछी से ही चेक करा जाता है मेंनली चेकिंग का ही ज्यादा रहता है और बस खुदी ही इतनी advanced है अपने आप बता जेती है कि कुछ खराबी है बस में तो exact point कर देती है कि ये पार्ट में डिपेक्ट का रहा है तो उस ताम के सब manual था हर मिस्टरी को अपने आप देखना पड़ता था कि क्या खराब है ए सी एंजी में अपने चालेंजेस दे उसको सिस्टम को सेफ्टी का करने के लिए स्लेंडर की हाई प्रेशर पे स्टोर होती है सेंजी उसके रख रखाओं में बहुत ज़दा खर्चा सेफ्टी में बहुत ज़दा खर्चा उत्रा एक्नॉमिकल नहीं था जितनी कि ये आपस में लोगों बास करते सुना है कि यह आगए हमारे जिनकी सबर गई एसी बड़े एफेक्टिव है अवाज नहीं है सबसे अदा आप सी इंजी बस की देखोगे बास से निकलती तो ऐसा लगता है पूरा टैंक निकल लिया है इतना शोर नॉइस पिलूशन है इसमें आ मतलब 3 km का मालज देती थी उ बसे पुरानी वाली जहां ते मुझे पता है तो वहां से लेकर यहां तक का जो दौर है आपको लगता है कि आप सही जगे बैठे हैं ज्यादा कमा पा रहे हैं देखें कमाई के में यह है कि इसमें मैंने रहे पहले बदाया अभी कि उसमें मैन तो इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यह कमाई ही है, फ्री है, कोई इसका खर्चा ही नहीं है, तो अभी आपको लगता है कि ऐसे और डिपो, मतलब देश में भी बनेंगे या दिल्ली में कुछ आपको या और आप प्लान कर रहे हो, हम भी प्लान कर रहे हैं और बड़ अब बड़े उपी में आ चुकी हैं दिल्ली के बाद बार हर सिटी कोई अशी शेहर नहीं है, चाहे मुमबई हो, बैंगलोर हो, 900 बसे भी बैंगलोर में आ रही है, मुमबई में हजार बस आ रही है, जे-एन के यसी स्टेट में भी जाथ गुड़ी डिस्टरब्ट है, वह आप खुद उनसे पूछेंगे, तो लोग C&G बस खाली घूम रही है आजकर, और इस पे जनता का रुजहान ज्यादा है, कुकि उन्हें ये सेफ, रलाइबल, और आप देख रहे हैं अंदर से भी कितनी साफ है, और कोई भी बस आप रैंडम ली चेक करेंगे, क्योंकि हमा 5-10-15 रुपे का जो उन्हें स्वाट बना रखा है, अचा है, इसी का 15, 20 और 25 है, वो सेम है, वो सेम है, इलेक्रिक में भी आता है, इसलिए लोग ज्यादा प्रेफर कर रहे हैं इसको, इस सेम पैसे में जब अच्छी चीज मिल रही है तो कौन ही लेना चाहे है, इस बिजन कर जाएगा जल्दी, तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि जो इलेक्रिक का संचालन है, जो इतनी बसे यहां पर चल रहे हैं, किस तरीके से होती है, तो टाटा मोटर्स की ओंड बसे हैं, सब्सक्रिप्शन मॉडल है, और साहिल सरोहा जी उसको पूरा संचालित करते हैं यह इनका हम मोटर्स के जड़िये पूरा संचालित होता है, और बाकी का सिस्टम जो है इसमें गवर्मेंट भी इंवाल्व है, मतलब कंड़क्टर गवर्मेंट के तरफ से, सही हुना से, बिल्कुल, कंड़क्टर गवर्मेंट के तरफ से दिया जा रहा है, ड्राइवर हमा मोटर्स कर रहे हैं, कुछ ऐसे लोग कर रहे हैं, और कुल मिलाकर सब कुछ एलेक्ट्रिक हो रहा है, यानि कि शुद्ध वाता बरन में आप सांस ले पाएंगे, और जब बाहर निकलेंगे तो मज़ा आएगा, और जब ऐसी बस दिखे ना, तो हाँ देके रोकना, बैठना और समझने की कोशिश करना है चलती कैसे है, तो कैसा लगा हमारा ये वीडियो, ज़रूर बताना कॉमेंट करके